गाइस, हम सभी के english सीखने के पीछे सिर्फ एक ही रीज़न होता है और वो रीज़न ये है कि हम सभी english में कॉन्वर्सेशन कर पाए, डायलॉग डिलीवरी कर पाए। अब चाहे वो कॉन्वर्सेशन टीचर्स या स्टूडेंट्स के बीच में हो, डॉक्टर या पेशेंट के बीच में हो, या फिर पेरेंट्स या फिर बच्चों के बीच में हो, मतलब जितना भी हम लोग english में सीखते हैं, जो भी हम पढ़ते हैं, उसके पीछे हमारा एक ही पर्पस होता है कि हम english में किसी से भी कम्युनिकेट कर पाए, किसी से भी हम english में बातचीत कर पाए। सो गाइस, आज की ये जो क्लास है ये पूरी तरह से कॉन्वर्सेशन और डायलॉग डिलीवरी पर बेस्ड है, जिसमें आप लोग सीखेंगे कि कैसे हम लोग किसी भी क्वेश्चन का आंसर दे सकते हैं, या फिर नॉर्मली अगर आप किसी से बातचीत कर रहे हैं तो कैसे हम लोग टेंसेस, मॉडल्स या जितने भी ग्रामर की चीज़ें होती हैं उसका यूज़ हम कर सकते हैं डायलॉग डिलीवरी में। सो गाइस, आज के इस क्लास में मैं आप लोगों को यही बताऊंगी कि कैसे कॉन्वर्सेशन की जा सकती है, कैसे हम खुद से क्रिएट कर सकते हैं sentences, practice कर सकते हैं। साथ ही साथ आपको कुछ नए वर्ड्स भी देखने के लिए मिलेंगे। सो गाइस, वीडियो के एंड तक जरूर बने रहिएगा क्योंकि हमेशा की तरह ये वाला वीडियो भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लेट्स बिगिन। गाइस, यहाँ पर मैंने जो कॉन्वर्सेशन और डायलॉग डिलीवरी ली हुई है वो मैंने ली हुई है टीचर और स्टूडेंट के बीच की। तो यहाँ पर आपको बहुत सारे sentences इजीली समझ में आने वाले हैं। आप देखेंगे कि कैसे हम लोग नॉर्मली इन क्वेश्चंस को बहुत ही अच्छे से बोल सकते हैं। चलिए, तो हमारा सबसे पहला यहाँ पर सेंटेंस दिया हुआ है। स्टूडेंट टीचर से पूछता है कि सर क्या मैं अंदर आ सकता हूँ? आप मेरे साथ बोल कर देखिए उस फीलिंग के साथ, उस एटीट्यूड के साथ। ये मत सोचिए कि हाँ हमें सेंटेंस बनाना है, वो फील करिए, आप उस मोमेंट को फील कर सकते हैं कि आप स्टूडेंट हैं, आपको टीचर से पूछना है तो आप किस तरह से पूछेंगे। सो गाइस, इसका आंसर क्या है? मे आई कम इन सर, या फिर sir may I come in. आप नॉर्मली इसको बोलकर देखिए, आप ये ना सोचिए कि हमें तो, अ, एकदम इसको करेक्ट वे में बनाना, नहीं, जैसा भी आता है आप नेचुरल वे में बोल कर देखेंगे। तो यहाँ पर है sir may I come in. Sir बोलते हैं हाँ, पर यहीं खड़े रहो, तुम हमेशा देर से आते हो। सर ने क्या कहा, ठीक है तुम यहीं खड़े रहो, अंदर आ जाओ, लेकिन तुम हमेशा देर से आते हो। तो सेंटेंस क्या बना, यस स्टैंड हियर, यहीं खड़े रहो, स्टैंड हियर, तुम हमेशा देर से आते हो, यू ऑलवेज कम लेट। आप यहाँ पर देखेंगे लिखा हुआ है यू ऑलवेज कम लेट, तुम हमेशा देर से आते हो। चलिए देखते हैं आगे स्टूडेंट ने क्या कहा। स्टूडेंट ने कहा मुझे माफ़ कर दीजिए सर, अब से मैं समय पर आऊँगा। मुझे माफ़ कर दीजिए सर, आपको अगर ऐसा बोलना हो तो आप कैसे बोलेंगे? आप नॉर्मली बोलेंगे आई एम सॉरी सर, ठीक है, I am sorry sir. From now onwards, from now onwards मतलब क्या होता है, अब से मैं समय पर आऊँगा, I will come on time. अब मान लीजिए आपको कुछ ऐसे sentences बनाना हो कि अब से मैं अपना काम समय पर करूंगा, तो कैसे बोलेंगे आप, from now onwards I will do my work on time. या फिर आपको बोलना हो कि अब से मैं अपना होमवर्क पूरा करूंगा, from now onwards I will complete my homework. Guys, इसको आप नेचुरल तरीके से अगर बोलेंगे तो आपको ऐसा नहीं लगेगा कि हमें कोई स्ट्रक्चर फॉलो करना है। आता है आपको इतना, आई नो फ्यूचर टेंस आपने पढ़ा हुआ है, टू बी टू हैव आप लोगों ने पढ़े हुए हैं, verb of to be and verb of to have के, अ, वीडियोज भी मैं ऑलरेडी बना चुकी हूँ। फिर टीचर कहता है ठीक है बैठ जाओ।
ओके सिट डाउन, ठीक है, ठीक है को ओके, ऑल राइट, फाइन, हम सभी तरह से बोल सकते हैं। बैठ जाओ, नॉर्मल सेंटेंस है, सिट डाउन। नेक्स्ट है अपनी होमवर्क कॉपी निकालो। अब टीचर स्टूडेंट को बोल रहा है अपनी होमवर्क कॉपी निकालो या फिर अपनी होमवर्क कॉपी मेरे पास लेकर आओ। दो तीन तरह से हम इस सेंटेंस को बना सकते हैं। Take out your homework copy, या फिर हम बोल सकते हैं, देखिए take out your homework notebook हम बोल दें, या हम ये बोल सकते हैं कि bring your homework notebook to me. Bring मतलब होता है लाना, तो अपनी होमवर्क कॉपी मेरे पास लेकर आओ, तो bring your homework notebook to me या फिर take out your homework notebook. Student फिर बोलता है मुझे माफ़ कर दीजिए सर, मैं अपनी होमवर्क कॉपी लाना भूल गया। जनरली स्टूडेंट्स जो है वो बहाने बहा-, बहाने बनाते हैं और उनमें वो माहिर होते हैं। तो यहाँ पर स्टूडेंट ने क्या कहा, मुझे माफ़ कर दीजिए सर, मैं अपनी होमवर्क कॉपी लाना भूल गया। I am sorry sir, I left my notebook at home. Left होता है छोड़ना, मतलब मेरी नोटबुक जो है वो घर पर ही छूट गई, ठीक है। तो I am sorry sir, I left my notebook at home, या फिर आप इसको ऐसे भी बोल सकते हैं I forgot my notebook at home, मतलब मैं अपनी नोटबुक घर पर ही भूल गया। दोनों तरह से बना सकते हो, जिस भी सेंटेंस में आप कंफर्टेबल है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है, टीचर फिर बोलता है कि यह कोई पहली बार नहीं है रोहन, तुम अक्सर अपनी नोटबुक लाना भूल जाते हो। टीचर स्टूडेंट को डांट रहे हैं कि ये कोई पहली बार नहीं है, हमेशा ही तुम भूल जाते हो अपनी नोटबुक लाना, ठीक है। तो यह पहली बार नहीं है, इसे हम english में बोलेंगे it is not the first time. It is not the first time मतलब यह पहली बार नहीं है। रोहन, यू ऑफन, ऑफन मतलब क्या होता है, अक्सर। तुम अक्सर अपनी नोटबुक लाना भूल जाते हो। You often forget your notebook, ठीक है। You often forget your notebook मतलब अक्सर तुम भूल जाते हो अपनी नोटबुक लाना। फिर स्टूडेंट बोलता है सर मैंने होमवर्क कर लिया है पर मैं कॉपी लाना भूल गया हूँ। Sir I have completed my homework but I forgot to bring my notebook. मैं भूल गया, I forgot to bring my notebook मतलब मेरी कॉपी लाना। या फिर हम इसको ऐसे भी बोल सकते हैं bring it, forgot it to bring. जैसे sir I have completed my homework but I forgot it to bring, लेकिन मैं इसे लाना भूल गया हूँ। बहुत ही सिंपल है, नॉर्मल कॉन्वर्सेशन है। फिर टीचर बोलता है मैं इसकी शिकायत तुम्हारे पेरेंट्स से करूँगा। बोलते हैं ना टीचर कि तुमने ये नहीं किया, अब मैं तुम्हारे पेरेंट्स को इसकी शिकायत करूँगा। I will complain to your parents about it. देखिए पेरेंट्स को शिकायत करूँगा तो कंप्लेन टू योर पेरेंट्स। देखिए एक है कंप्लेन और एक होता है कंप्लेंट। ओके, कंप्लेंट जो होता है वो होता है नाउन, जिसमें टी लगता है वो है नाउन, और कंप्लेंट जो होता है वो है वर्ब, जिसका मतलब होता है शिकायत करना। ये नाउन है, इसका मतलब होता है शिकायत, ठीक है। तो I will complain to your parents, मैं आपके पेरेंट्स को कंप्लेन करूंगा। फिर स्टूडेंट बोलता है सर प्लीज़ मेरी शिकायत मत करिए। तो हमारा सेंटेंस होगा sir please don't complain against me.
अगेंस्ट मी मतलब मेरे खिलाफ आप शिकायत मत करना, ठीक है। हम जब किसी के खिलाफ किसी की शिकायत करते हैं तो वहाँ पर कंप्लेन अगेंस्ट का यूज़ करेंगे और जिसको करते हैं वहाँ पर हम टू का यूज़ करेंगे, जैसे टू योर पेरेंट्स मतलब इन्हें कि आपके पेरेंट्स को। टीचर फिर बोलते हैं मुझे लगता है तुमने होमवर्क पूरा नहीं किया है और तुम बहाने बना रहे हो, ठीक है। टीचर ने क्या कहा, तुमने होमवर्क पूरा नहीं किया है, तो सेंटेंस बनेगा I think you haven't done your homework, you haven't completed your homework, आपने होमवर्क कंप्लीट नहीं किया है, तुम बहाने बना रहे हैं, you are making an excuse, ठीक है। किस मेक एन एक्सक्यूज मतलब होता है बहाने बनाना, ये एक कोलोकेशन है। कोलोकेशंस पर बेस्ड मेरी वीडियोस है, आप चाहे तो देख लें, आपको पता चलेगा कोलोकेशंस क्या होते हैं और इन्हें यूज़ करना क्यों ज़रूरी होता है, और बहुत ज़्यादा ईजी भी होते हैं ये। देख कर ही उन्हें मीनिंग को हम समझ लेते हैं कि क्या इसका मीनिंग निकल रहा है। तो you are making an excuse, आप बहाने बना रहे हो। तुम्हें पढ़ाई से ज़्यादा दूसरी चीज़ें पसंद है, you prefer other things to studies, मतलब पढ़ाई के अलावा आपको दूसरी चीज़ें ज़्यादा पसंद है। चलिए अब आ जाते हैं नेक्स्ट सेंटेंस पर। फिर टीचर बोलता है चलिए शुरू करते हैं, इट्स टाइम टू बिगिन या फिर लेट्स बिगिन, लेट्स स्टार्ट, कुछ भी आप बोल सकते हैं। प्लीज़ स्टॉप टॉकिंग, अब बात करना बंद कर दीजिए। सबसे पहले हम रीडिंग सेक्शन कंप्लीट करेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर आप टेंस देखेंगे तो फ्यूचर सिंपल है। First we will do reading section, we will start reading section, मतलब सबसे पहले हम रीडिंग सेक्शन को स्टार्ट करेंगे। रोहन, तुम इस चैप्टर को जोर से पढ़ोगे और बाकी सभी बच्चे मन में पढ़ेंगे, ठीक है। अब यहाँ पर टीचर बोल रहा है तुम्हें जोर से पढ़ना है, बाकी सभी बच्चे मन में पढ़ेंगे। Rohan, you will read this chapter aloud. Guys देखिए, रीड अलाउड मतलब होता है जोर से पढ़ना, ठीक है, और रीड इन माइंड मतलब होता है मन में पढ़ना। तो सेंटेंस हमारा बनेगा you will read this chapter aloud and rest of the students will read in mind, and rest of the students will read in mind, मतलब बाकी के जो भी सारे बच्चे हैं वो इसे माइंड में पढ़ेंगे। मैं तुम्हारे चुप होने का इंतजार कर रहा हूँ, I am waiting for you to be quiet. Okay, यहाँ पर देखिए मैं इंतजार कर रहा हूँ, आई एम वेटिंग, आपके तो for you, to be quiet मतलब चुप होने का, चुप रहने का। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। गाइस नेक्स्ट हमारा सेंटेंस है, टीचर फिर बोलता है एक एक करके तुम्हें यहाँ आना है और इस क्वेश्चन का आंसर देना है। एक एक करके तुम्हें यहाँ आना है और इस क्वेश्चन का आंसर देना है। Each student has to come here one by one. देखिए वन बाय वन मतलब क्या होता है, एक एक करके। तो each student has to come here one by one. अब यहाँ पर गाइस जो ईच है ये हमने क्यों लगाया है, इस पर भी बेस्ड मेरा एक वीडियो है, आप उसको भी ज़रूर देखना। तो each student has to come here one by one and answer this question. सभी को एक एक को यहाँ आना है और इस क्वेश्चन का आंसर देना है। फिर स्टूडेंट बोलता है सर मुझे इसका आंसर नहीं पता, मैं कल एब्सेंट था। Sir I don't know the answer of this question, I was absent yesterday, मतलब यानी कि मैं कल एब्सेंट था, आई वॉज एब्सेंट यस्टरडे।
मान लीजिए टीचर आपको फिर बोलते हैं कि ठीक है अपना होमवर्क दिखाओ, तो नॉर्मली क्या होगा, शो मी योर होमवर्क। आपको बोलना हो कि सर क्या मैं यहाँ बैठ सकता हूँ, तो आप बोलेंगे sir may I seat here. या फिर आपको बोलना हो कि सर क्या मैं अपने फ्रेंड के बाजू में बैठ सकता हूँ, sir may I seat beside my friend. Beside मतलब क्या होता है, बाजू में। तो ऐसे ही क्वेश्चंस को आप पहले तो क्या करें, कलेक्शन करें गाइस कि क्लासरूम में क्या-क्या sentences बन सकते हैं। आप जब इनका कलेक्शन करेंगे या फिर जब आप इमेजिन करेंगे और खुद ही practice करते जाएंगे तो आप लोगों के लिए कॉन्वर्सेशन, डायलॉग डिलीवरी बहुत ज़्यादा आसान हो जाएगी। तो गाइस ये वीडियो का पर्पस मेरा यही था कि आप खुद से क्रिएट करके काफ़ी सारे sentences बनाकर practice कर सकते हैं। दूसरा कि ये बहुत ज़्यादा ईजी होता है, टफ नहीं होता है। आई होप गाइज ये छोटा सा वीडियो आप लोगों के लिए अच्छा रहा होगा। अच्छा लगा है तो लाइक शेयर तो करना ही है। मिलते हैं हम लोग अपनी नेक्स्ट क्लास में। Till then bye bye, take care.